अस्सलाम वालेकुम students, welcome to ME Foundation School. आज हम नाइन्थ क्लास की इंग्लिश की बुक का chapter number twelve health is wealth यानी तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है पढ़ेंगे। वन डे एक दिन काशिफ वेंट शॉपिंग, काशिफ शॉपिंग पर गया विद his mother अपनी वालदा के साथ। As he was very fond of sweet, जैसा कि उसे मिठाइयाँ बहुत पसंद थी। ही आस्क his mother, उसने अपनी अम्मी से कहा, if he might buy some, कि क्या वो कुछ मिठाई ख़रीद सकता है। मदर, वालदा ने कहा, नो नो काशिफ, नहीं नहीं Kashif, you should not buy any sweets from this shop, तुम्हें इस दुकान से मिठाई नहीं खरीदनी चाहिए। सी, देखो, flies are sitting on them, मक्खियाँ उन पर बैठी हैं। If you eat those sweets, अगर तुम ये मिठाइयाँ खाओगे, you will fall इल, तो तुम बीमार हो जाओगे। काशिफ, ऑल राइट, ठीक है मदर, अम्मी जान, let's walk across the road, आइए सड़क के उस जानिब चलते हैं। लुक, देखिए, हेयर is another shop, यहाँ एक और दुकान है। Shall we buy some from here, क्या हम यहाँ से कुछ खरीद सकते हैं? Mother, yes it's a clean one, हाँ ये कुछ साफ सुथरी है। There are no flies, यहाँ मक्खियाँ नहीं हैं। ओह नो, लेकिन नहीं, I have just seen a man sweeping the road, मैंने अभी देखा कि एक शख्स सड़क पर झाड़ू लगा रहा था। बाय द शॉप, दुकान के साथ साथ। There is a lot of dust, यहाँ बहुत सी डस्ट है, मट्टी है। You oughtn't eat anything if there is dust on it, तुम्हें यकीनन ये नहीं खानी चाहिए अगर इस पर मट्टी है। Flies and dust carry hundreds of germs, मक्खियाँ और मट्टी अपने साथ हज़ारों जरासीम लेकर आती हैं। And they are enemies of our health, और ये सब हमारी सेहत के दुश्मन हैं। काशिफ, प्लीज़ मदर, बराए मेहरबानी अम्मी जान, टेल मी मोर, मुझे और भी बताइए अबाउट these germs, इन जरासीम के बारे में। मदर, लिसन वेरी केयरफुली, बहुत गौर से सुनो। These germs are the smallest living things, ये जरासीम बहुत ही ज़्यादा छोटे जानदार होते हैं। They can not be seen, इन्हें नहीं देखा जा सकता। With the naked eye, they can not be seen with the naked eye, इन्हें आम आँख से नहीं देखा जा सकता। You only see them, आप सिर्फ इन्हें देख सकते हैं थ्रू अ माइक्रोस्कोप, एक माइक्रोस्कोप के ज़रिए। Kashif, how do the flies carry them, Kashif ने पूछा ये फ्लाइज या मक्खियाँ जो होती हैं ये जरासीम किस तरह लेकर आती हैं? मदर, अम्मी ने जवाब दिया, you have seen, तुमने देखा होगा, flies sitting on dirty things, मक्खियों को बैठे हुए ख़राब चीज़ों पर, गंदी चीज़ों पर। There are germs on these things, इन चीज़ों पर जरासीम होते हैं। And they stick to the flies legs, और वो सब इन मक्खियों के टांगों से चिपक जाते हैं। When the flies sit and walk on our food, जब ये मक्खियाँ हमारे खाने पर बैठती हैं या चलती हैं, the germs stick to it, तो ये जरासीम उन चीज़ों पर चिपक जाते हैं। And when we eat that food, और जब हम इस तरह की ग़िज़ा खाते हैं, the germs get into our body, तो ये जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं, एंड मेक अस इल, और हमें बीमार कर देते हैं। काशिफ, काशिफ ने कहा, ओह आई सी, अच्छा, so we should never eat such sweets and food that are not properly covered, यानी कि हमें ऐसी मिठाइयाँ और खाना नहीं खाना चाहिए जो मुनासिब तरीके से ढकी हुई ना हो। मदर, अम्मी ने कहा, डस्ट ऑल्सो कैरीज जर्म्स, मट्टी के साथ भी बहुत से जरासीम आते हैं। वी कांट सी दैम, हम उन्हें देख नहीं सकते, but the air is full of them, लेकिन हमारी इर्द गिर्द की हवा इससे भरी पड़ी है। सो यू मस्ट रिमेंबर, तो तुम्हें याद रखना चाहिए, नॉट टू ईट फूड, कि ऐसा खाना ना खाओ, if flies have been sitting on it, जिन पर मक्खियाँ बैठी हों, और if there is dust on it, या फिर उस पर डस्ट हो। काशिफ, काशिफ ने कहा, राइट, ठीक है, I won't buy anything from these shops, मैं इन दुकानों से कुछ नहीं खरीदूंगा, where things are not properly covered, जहाँ पर चीज़ें मुनासिब तरीके से ढकी हुई ना हो। मदर, अम्मी ने जवाब दिया, a great many diseases are caused by these germs, कि बहुत सी बीमारियां ऐसी हैं जो इन जरासीम के ज़रिए होती हैं। फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर, the germs of typhoid and several other diseases are carried by flies, जैसे कि टाइफाइड और बहुत सी दूसरी बीमारियों के जरासीम मक्खियों के ज़रिए ही आते हैं। काशिफ, काशिफ ने कहा, बट मदर, लेकिन अम्मी जान, I have read in my book, मैंने अपनी किताब में पढ़ा था, that malaria is caused by a kind of mosquito and not by flies, के मलेरिया मक्खी के बजाय एक ख़ास किस्म के मच्छर के काटने से होता है। मदर, अम्मी ने जवाब दिया, ट्रू, ये सच है, यू आर राइट, तुम ठीक कहते हो, one can get malaria from a mosquito bite, कि मलेरिया जो है वो मच्छर के काटने से होता है। काशिफ, काशिफ ने कहा, where do the mosquitoes live, ये मच्छर कहाँ रहते हैं? मदर, अम्मी ने जवाब दिया, they live in stagnant water, ये खड़े पानी में मौजूद होते हैं। Some people use kerosene oil and DDT, कुछ लोग डीडीटी और केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं टू किल द मॉस्किटोज, इन तमाम मच्छरों को मारने के लिए, before they are big enough, इससे पहले कि वो बड़े हो जाएं, टू फ्लाई अवे, और उड़ने लग जाएं, एंड बाइट हेल्दी पीपल, और सेहतमंद लोगों को काटें।
काशिफ, काशिफ ने जवाब दिया, काशिफ ने जवाब दिया, इफ़ एवरीबडी इन पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान में हर कोई टेक्स पार्ट, हिस्सा लेता है, in the fight against mosquitoes, मच्छरों के खिलाफ जंग में, we will soon get rid of malaria, हम बहुत जल्द मलेरिया से निजात पा लेंगे। मदर, यस माय सन, बिल्कुल मेरे बेटे, I think so to, मुझे भी ऐसा ही लगता है। We should try to keep ourselves healthy as health is wealth, हमें खुद को सेहतमंद रखने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि सेहत हज़ार नेमत है। If we are not healthy, अगर हम सेहतमंद नहीं होंगे, we won't be able to work hard, तो हम ना तो सख्त मेहनत कर सकेंगे, स्टडी, ना ही पढ़ सकेंगे, एंड लर्न, और ना ही कुछ सीख सकेंगे। सबसे पहले वोकेबलरी करते हैं। First of all we have to make our title page, chapter number 12, health is wealth, date mention करेंगे। वोकेबलरी करते हैं। Sweep, clean, germ, microbes, carefully, gently, stick, adhere, remember, memorize, disease, sickness, bite, cut, wealth, richness. Sentence making. First word is sweep. The sweeper sweeps the floor. Germ, dust and flies carry germs. Carefully, the man was carefully holding the glass. Disease, many diseases are caused by germs. Bite, malaria caused by the bite of mosquito. Wealth, health is wealth. Fill in the blanks करते हैं। First one is dash went shopping with his mother. Kashif went shopping with his mother. Number 2, dash can only be seen through microscope. Germs can only be seen through microscope. Number 3, a large number of dash are caused by germs. A large number of diseases are caused by germs. Number 4, flies and dust carry dash. Flies and dust carry germs. Number 5, one can get malaria from dash. One can get malaria from mosquitoes. Multiple choice questions. First one is mosquitoes live in dash water, stagnant water, dirty water or fresh water. Right option is stagnant water. Number 2, health is dash, blessing, wealth, cash. Right option is wealth. Number 3, some people use dash oil and DDT to kill the mosquitoes. Mustard, kerosene, olive. Right option is kerosene. Number 4, Kashif was fond of dash, fruits, cakes, sweets. Right option is sweets. Number 5, dash also carries germs, dust, soil, water. Right option is dust. Question answers करते हैं। First one is, why did Kashif's mother refuse to buy sweets from the first and second shop? Answer is, Kashif's mother सबसे पहले हेडिंग मेंशन करेंगे। Kashif's mother refused to buy sweets from both shops because she found sweets unhygienic there. She found flies sitting on the sweets at the first shop and dust on sweets at the second shop. Question number 2, what are germs? How can they be seen? Heading mention करेंगे germs. Germs are the microorganisms that cause disorder in our bodies and bring about many diseases. They can be only seen through microscope. What do flies and dust carry? Dust and flies carry many harmful germs that cause deadly diseases. Flies sit on the dirty and polluted things and places and get germs stuck to their legs. Question number 4, which diseases are caused by flies? Typhoid, cholera and many other diseases caused by flies. Question number 5, how do we get malaria? How can we get rid of it? Heading mention करेंगे malaria. Malaria is caused by the bite of female mosquito. We can get rid of malaria by spraying DDT and kerosene oil over stagnant water where they abound in. Question number 6, how can we keep ourselves healthy? We can keep ourselves healthy by taking balanced diet. We should abstain from and unhygienic food in order to remain healthy. So student, ये चैप्टर यकीनन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।